अगर खालिस्तान वजूद में आ गया तो उसका असल रुख किधर होगा?
वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। इन मौलाना साहब को सिखों से बहुत डर लग रहा है, सिखों से थर थर कांप रहे हैं यह मौलाना साहब। आओ आज के वीडियो में मैं आपको इनका ये वाला वीडियो पूरा दिखाता हूं। इधर साइड में आप वीडियो भी देखना और इनकी बात भी सुनना।
लेकिन नोट कर लीजिए,
ये कहते हैं कि भारत की सरकार के नाक में दम कर रखा है सिखों ने।
और सिखों ने नाक में दम कर रखा है भारतीय हुकूमत का।
अब ये भारत को और सिखों को आपस में लड़ाने की बात कर रहे हैं,
अगर खालिस्तान वजूद में आ गया तो उसका असल रुख किधर होगा?
लेकिन दूसरी तरफ ये डर भी रहे हैं कि अगर सिखों ने कहीं खालिस्तान बना लिया तो उसके बाद सिख सिर्फ भारत या पाकिस्तान तक नहीं रुकेंगे,
वो ताकत खून देने की वो आदी हो गई है कौम। इस पूरे अरसे में ज्यादातर सिख मरे हैं और सिखों ही ने सिखों को मारा है।
इनका जो रुख होगा वो हरिपुर की तरफ होगा, जहां पर
लेकिन अगर कहीं उनका मुल्क बन गया तो उनके रुख किधर होंगे? उनका हीरो रंजीत सिंह कहां दफन है?
हरि सिंह नलवे ने अपना साम्राज्य स्थापित किया था। तो ये मान सिंह वाला की तरफ जाएंगे और Maharaja ranjit singh ने जो Khalsa Raj स्थापित किया था, फिर ये उस Khalsa Raj तक पहुंचेंगे।
उनका पंजा साहब कहां है? ये हरिपुर क्या है? हरि सिंह नलवा का ये आबाद करदा शहर। मानसेरा क्या है? राजा मान सिंह का सेहरा है। ये सारे इलाके तो यहां हैं, उधर तो उनका कोई मुकद्दस शहर ही नहीं। अमृतसर से इधर है जो भी कुछ है उनका तकद्दुस।
ये मौलवी साहब बहुत ज्यादा डर चुके हैं, इनकी और बात सुनो आप।
और अगर खुदा ना खास्ता पाकिस्तान के टुकड़े हो गए, अगर सिंध अलहदा हो गया तो पंजाब होगा लैंड लॉक्ड। वो ताकत खून देने की वो आदी हो गई है कौम।
ये कहते हैं कि खून देने की आदी हो गई है कौम। हाँ, सिखों ने सिखों को किस प्रकार मारा, फौज के अंदर सिख थे, पुलिस के अंदर सिख थे।
संगत जी, असल में जो मौलवी साहब है ये Khalsa Raj से डर रहे हैं, खालिस्तान से नहीं, Khalsa Raj से। लेकिन इनको ये नहीं पता कि जिस दिन Khalsa Raj आएगा तो पूरी धरती के ऊपर Khalsa Raj आ जाएगा। आज भी खालसे के निशान 200 से ज़्यादा देशों में झूल रहे हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को आगे शेयर ज़रूर करना। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे कर लें और वीडियो को लाइक करने के बाद, कमेंट करने के बाद व्हाट्सएप में शेयर ज़रूर करना।